परिचय विद्यार्थियों तैयार हो जाएए आज हम शंकू परिचेत के बारे में पढ़ेंगे क्या आपने कभी पईया देखा है? उसका आकार कैसा होता है? हाँ, वहाँ वृत्ताकार होता है आप में से कितने लोगों के पास अपने घर में डिश्टीवी है परवलयाकार होता है अच्छा, क्या आप जानते हैं कि प्रिच्वी का सूरी के चारों और घूमने का मार्ग क्या होता है? हाँ, वहाँ दीर्ग वृत्तिय होता है तो अन्तता कौन मुझे बताएगा कि इस वस्तू का आकार कैसा है? वहाँ अती परवलयाकार है इस पार्ट में आप सीखेंगे कि इन आकारों का विशलेशन कैसे करते हैं और विभिन वस्तूओं की परिकल्पना में इनकी क्या भूमिका है? उत्तेशे इस पार्ट के अन्त में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे दिये गए केंद्र के निश्चित बिंदूओं से होकर जाने वाले वृत्त का समीकरन ग्याद करना दिये गए माप दंडों की सहयता से परविलय का समीकरन ग्याद करने और उसके अक्ष और नाभी के निर्देशांकों को दर्शाना दिये गए माप दंडों की सहयता से दीर्ग वृत्त का समीकरन ग्याद करना दिये गए माप्दंडों की जाहिता से अतिपरवलय का समिकरन ग्याद करना शंकु के परिछेद किसी शंक्वाकार सतह को एक सम्दल द्वारा परिछेदित करने से प्राप्त वक्रों को शंकव यानि कौनिक सेक्शन कहते हैं हम जानते हैं कि शंकु एक सतह या एक ठोस आकरिती है जिसे एक रेखा गुजार कर बनाया जाता है जिसमें रेखा हमेशा एक संतल को प्रतिछे दित करती है जिसे नियता कहते हैं और जिन इस्थिर बिंदूओं से होकर गुजरती है उन्हें शीर्ष कहते हैं अब हम एक लंब वृत्तिय शंकू के विभिन परिछेदों की चर्चा करेंगे। एक लंब वृत्तिय शंकू एक समतल द्वारा प्राप्त परिछेद जो की किसी भी जनक के समनांतर नहीं होता और ना ही शंकू के अक्ष के लंब वत और ना ही समनांतर होता है दीर्ग वृत्ति कहलाता है। वृत्त एक समतल में सभी बिंदूं का समुच्च या सेट होता है जो समतल में एक निश्चित बिंदू से समान दूरी परिस्थित होता है। वृत्त पर एक बिंदू से वृत्त के केंद्र की दूरी को तरिच्या कहते हैं। वृत्त के समिकरण को इस तरह भी लिखा जा सकता है। जहां C, H के वृत्त का केंद्र बिंदू है। R वृत्त की तरिच्या है। A, X, Y वृत्त पर एक बिंदू है। उधारण केंद्र 3,2 और 30,7 से वृत्त का समिकरण क्यात कीजिए। हल, हमें वृत्त का केंद्र 3,2 और 30,7 दिया गया है। केंद्र H, K और 30,R, के एक वृत्त का समिकरण इस प्रकार दिया गया है। केंद्र और त्रिज्या का मान रखने के बाद हम पाते हैं कि x घटा 3 का वर्ग जमा y घटा 2 का वर्ग बराबर है 7 वर्ग के जो की गणना करके हल करने पर x वर्ग जमा y वर्ग घटा 6x घटा 4y बराबर 36 प्राप्त होगा परवलए को नियता कहते हैं, निश्चित बिंदु को नाभी कहते हैं, परवले का अक्ष जिस बिंदु पर परवले को काटता है, उसे परवले का शीर्ष कहते हैं, नियता के लंबवत और नाभी से होकर जाने वाली रेखा को परवले का अक्ष कहते हैं, परवलय का मानक समीकरण यदि शीर्ष मूल बिंदू पर हो और इसके सम्मित अक्ष एक्स अक्ष या वाई अक्ष के अनुतिश हो तो परवलय के ऐसे चार संभवदिक विन्यास हैं परवलय का समीकरण y वर्ग बराबर 4 ax, y वर्ग बराबर घटा 4 ax, x वर्ग बराबर 4 ay, x वर्ग बराबर घटा 4 ay परवलय की नाभी से चानिवाली और परवलय की अक्ष के लंबवत रेखा खंड जिसके अंत बिंदू परवलय पर हो, उसको परवलय की नाभी लंब जीवा कहते हैं परवलय, y वर्ग बराबर 4 ax की नाभी लंब जीवा की लंबाई 4 a है उधारण, उस परवलय का समीकरण क्याद की थिये, जिसकी नाभी लंब जीवा 4 इकाई है जिसका अक्ष रेखा 3x जमा 4y घटा 4 बराबर 0 है और शीर्ष की स्पर्ष जया रेखा 4x घटा 3y जमा 7 बराबर 0 है हल, माना की P, X, Y परवलय पर कोई बिंदू है शीर्ष की स्पर्ष जया के लंब वत PM और उसके अक्ष के लंब वत PN खीचे तथा PN वर्ग पराबर होगा ना भी लंब जीवा गुणे PM के इसे समीकरन एक से चिन्हित करें अब PN बराबर अक्ष 3x जमा 4y घटा 4 बराबर 0 पर P, X, Y से लंब की लंबाई है 3x जमा 4y घटा 4 बटे 9 जमा 16 का वर्ग मूल बराबर 3x जमा 4y घटा 4 बटे 5 PM बराबर शीर्ष की इस परश्च जया A 4x घटा 3y जमा 7 बराबर 0 पर P, X, Y से लंब की लंबाई 4x घटा 3y जमा 7 बटे 16 जमा 9 का वर्ग मूल बराबर 4x घटा 3y जमा 7 बटे 5 ना भी लंब जीवा है चार समीकरण 1 से 3x जमा 4y घटा 4 बटे 5 वर्ग बराबर 4 गुणा 4x घटा 3y जमा 7 बटे 5 3x जमा 4y घटा 4 का वर्ग बराबर 20 4x घटा 3y जमा 7 ये परवले का अभीष्ट समीकरण है दीर्ग वर्ट एक दीर्ग वर्ट एक तल के उन बिंदू का समुच्च है जिनका तल में दोस्थिर बिंदूों से दूरी का योग अचर होता है दोस्थिर बिंदू को दीर्ग वर्ट की नाभियां कहते हैं नाभियों को मिलाने वाले रेखाखंड के मध्धिबिंदू को दीर्ग वृत्त का केंडर कहते हैं दीर्ग वृत्त की नाभियों से जाने वाला रेखाखंड दीर्ग अक्ष यानि मेजर एक्सिस कहलाता है जिसकी लंबाई 2A होती है केंदर से जाने वाला और दीर्ग अक्ष के लंब वतरे का खंड लगु अक्ष यानि माइनर एक्सिस कहलाता है जिसके लंबाई दो भी होती है दीर्ग अक्ष के अंत बिंदूं को दीर्ग वृत्थ के शीर्ष कहते हैं नाभियों की दूरी को दो सी से निरूपित किया जाता है दीर्ग वृत्थ की उत केंदरता दीर्ग वृत्थ के केंदर से नाभी और केंदर से शीर्ष की दूरियों का अनुपात है अर्थात E बराबर C बटा A दीर्ग वृत्थ का मानक समीकरण यदि दीर्ग वृत्थ का केंदर मोल बिंदू पर हो और नाभियां X अक्ष या Y अक्ष पर स्थित हों तो ऐसे दो दिक्विन्यास है X वर्ग बटा A वर्ग जमा Y वर्ग बटे B वर्ग बराबर 1 X वर्ग बटे B वर्ग जमा Y वर्ग बटे A वर्ग बराबर 1 दीर्ग वृत्थ के नाभिलंब जीवा की लंबाई X वर्ग बटे A वर्ग जमा Y वर्ग बटे B वर्ग बराबर 1 घटा 2B वर्ग बटे A है उधारण यदि नाभी लंब जीवा की लंबाई नाभियों के बीच की दूरियों के बराबर हो तो दीर्ग वृत्त की उत्त केद्रता ग्यात कीजिए हल नाभियों के बीच की दूरि बराबर नाभि लंब जीवा की लंबाई का 2AE बराबर 2B वर्ग बटे A अथवा AE बराबर A वर्ग 1 घटा E वर्ग बटे A अथवा E बराबर 1 घटा E वर्ग अथवा E वर्ग जमा E घटा 1 बराबर 0 E बराबर घटा एक, जमा घटा एक जमा चार का वर्गमूल बटे दो, बराबर घटा एक जमा घटा पांच का वर्गमूल बटे दो. देर गवरित के लिए 0 जो छोटा है E से, एक जो बड़ा है E से. अस्विकरित या उपेक्शित E बराबर घटा एक घटा पांच का वर्गमूल बटे दो जोकी छोटा है 0 से. हमें प्राब्त होता है E बराबर पांच का वर्गमूल घटा एक बटे दो. अति परवले एक अति परवले तल के उन सभी बिन्दों का समुच है जिन की तल में दोस्थिर बिन्दों से दूरी कांतर अचर या स्थिर होता है दो इस्थिर बिंदों को दीर्ग वृत्त की नाभियां कहते हैं नाभियों को मिलाने वाले रेखा खंड को अती परवले का केंद्र कहते हैं नाभियों से गुजरने वाली रेखा को अनुप्रस्ट अक्ष यानि ट्रांस वर्स एक्सिस कहते हैं इसकी लंबाई दो ए होती है। अनुप्रस्थ अक्ष के लंबवत और केंद्र से होकर गुजरदे वाली रेखा को संयुगमी अक्ष यानि conjugate axis कहते हैं। इसकी लंबाई दो भी होती है। अती परवले अनुप्रस्थ अक्ष को जिन बिंदूओं पर काटता है उन्हें अती परवले का शीर्ष कहते हैं। दोनो नाभियों के बीच की दूरी को दो सी से निरुपित करते हैं। अति-परवलय की उत-किंद्रता अति-परवलय के किंद्र से नाभी और किंद्र से शिर्ष की दूरियों का अनुपात है। अर्थात E बराबर C बटे A, चुंकि C बड़ा है और बराबर है A से। इसलिए उत-किंद्रता कभी भी एक से कम नहीं होती है। अती परवले के मानक समे करण अती परवले का केंद्र मोल बिंदू पर और नाभियां X अक्ष और Y अक्ष पर इस्तित हों, तो ऐसे दो दिख विन्याज होंगे X वर्क बटे A वर्क घटा, Y वर्क बटे B वर्क बराबर एक Y वर्क बटे A वर्क घटा, X वर्क बटे B वर्क बराबर एक अती परवले की नाभि लंब जीवा की लंबाई दो B वर्क बटे A है उधारण यदि संयुग में अक्ष की लंबाई पांच हो और उनके नाभियों की बीच की दूरियां तेरा हों, तो अती परवले का समिकरण ग्याद कीजिए हल मान लीजिये की अती परवले का समिकरण X वर्क बटे A वर्क घटा Y वर्क बटे B वर्क बराबर एक संयुग में अक्ष बराबर 2B बराबर 5 B बराबर 5 बटा 2 है नाभियों के बीच की दूरि बराबर 2AE बराबर 13 AE बराबर 13 बटे 2 अब B वर्क बराबर A वर्क E वर्क घटा 1 A वर्क जमां B वर्क बराबर A वर्क E वर्क A वर्क जमां 5 बटे 2 का वर्क बराबर 13 बटे 2 का वर्क A वर्क बराबर 13 बटे 2 का वर्क घटा 5 बटे 2 का वर्क बराबर 36 अती परवले का समिकरण X वर्ग बटे 36 घटा Y वर्ग बटे 25 बटे 4 बराबर एक अर्थात X वर्ग बटे 36 घटा 4Y वर्ग बटे 25 बराबर एक क्या आप जानते हैं यूकलीट प्राचीन यूनान का एक गणितक गिता उसे जायमिती का जनक कहा जाता है उनके ग्रंथ गणित के इतिहास में गणितीय शिक्षम के लिए सबसे सफलतम कृती है रने डुकाट ने जयमती के क्षित्र में एक महितपून योगतान दिया उसने वैशलेशिक जयमिती का विकास किया सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं वृत्त सम्तल के उन बिंदूओं का समुच्चे होता है जो तल के एक स्थिर बिंदू से समान दूरी पर होते हैं केंद्र एच के और त्रिज्या आर के एक वृत्त का समिकरन है एक परवले तल के उनसे भी बिंदूओं का समुच्च है जो एक निश्चित सरल रेखा और तल के एक निश्चित बिंदू जो रेखा पर इस्थित नहीं है उससे समांदूरी पर हैं नाभियों A, 0, A जो 0 से बड़ा है और नियता X बराबर घटा A के परवले का समिकरण है परवले की नाभी से चाने वाली और परवले की अक्ष के लंबवत रेखा खंड जिसके अंत बिंदू परवले पर हों उसको परवले की नाभी लंब जीवा कहते हैं परवले वाई वर्ग बराबर 4AX के नाभी लंब जीवा की लंबाई 4A है एक दीरकवरित तल के उन बिंदूं का समुच है जिनका तल में दूस्थिर बिंदूं से दूरी का योग अचर होता है एक्स अक्ष पर नाभी वाले एक दीरकवरित का समिकरण है दीरकवरित की नाभियों से जाने वाली और दीरकवरित अक्ष पर लंब वत रेखाखंड जिसके अंत बिंदू दीरकवरित पर हों उसको दीरकवरित का नाभी लंब जीवा की लंबाई है एक अति परवले तल के उन सभी बिंदूओं का समुच्च है जिनकी तल में दो इस्थिर बिंदूओं से दूरी का अंतर अचर होता है एक्स अक्ष पर नाभी वाले अति परवले का समिकरण है अति परवले की नाभियों से जाने वाली और अनुप्रस्थ पर लंब वत रेखाखंड जिसके अंत बिंदू अति परवले पर हों उसको अति परवले की नाभी लंब जीवा की लंबाई है झाल झाल